अद्यक्षम होदाई, संयुक्त राष्ट की 75 वी वर्षगाट पर मैं भारत के 130 करोड से जादा लोगों की तरफ से प्रतेग सदस्य देश को बहुत बहुत बधाई देता हूँ. भारत को इस बात का बहुत गर्व है कि वो संयुक्त राष्ट के संस्थापक देशों में से एक है. आज के इस अइतिहास्टिक अउसर पर मैं आप सभी के सामने भारत के 130 करोड लोगों की भावनाएं इस वैश्विक मंच पर साजा करने आया. अध्यक्ष महोदय, 1945 की दुनिया निश्चित तौर पर आज से बहुत अलग थी. पूरा वैश्विक माहोड, साधन, संसाधन, समस्याएं, समाधान सब कुछ भिंद्र थे. ऐसे में विश्व कल्याण की भावना के साथ, जिस संसा का गठन हुआ, जिस स्वरूप में गठन हुआ, वो भी उस समय के हिसाब से ही था. आज हम एक बिलकुल अलग दौर में हैं, 21 सदी में हमारे वरतमान की, हमारे भविश्य की आवशक्ताएं और चनोतियां अब कुछ और है. इसलिए, आज पूरे विश्व समुदाय के सामने, एक बहुत बड़ा सवाल है, कि जिस संस्ता का गठन, तब की परिशित्यों में हुआ था, उसका स्वरूप, क्या आज भी प्रासंगीक है? सदी बदल जाएं, और हम न बड़लें, तो बडलाव लाने की ताकत भी कमजोर हो जाती है. अगर हम बीते 75 वर्सों में संयुक्तराश की उपलब्दियों का मुल्यांग डन करें, तो अनेक उपलब्दियां दिखाई देती हैं. लेकिन इसके साथ ही अनेक ऐसे उधारण भी हैं, जो संयुक्तराश के सामने गंबीर आत्ममन्थन की आवशक्तां खड़ी करते हैं. ये बात सही है, कि कहने को तो तीसरा विश्विद्ध नहीं हुआ, लेकिन इस बात को नकार नहीं सकते, कि अनेकों युद्ध हुए, अनेकों ग्रह युद्ध भी हुए, कितने ही आतं की हमलों ने पूरी दुनिया को थर्रा कर रख दिया, खुन की नदिया बहती रही, इन युद्धों में, इन हमलों में, जो मारे गए, वो हमारी आपकी तरह इंसान ही थे, वो लाखों मासूम बच्चे, जिने दुनिया पर चा जाना था, वो दुनिया छोड़ कर चले गए, कितने ही लोगों को, अपने जीवन भर की पूंजी, गवानी पड़ी, अपने सपनों का घर छोड़ना पड़ा, कुछ समय और आज भी, सयुप्तर राश के प्रयास क्या परियाप्त थे, कि पिछले आठ नव महने से पुरा विश्व, कोरोना वैश्वीक महामारी से संगर्ष कर रहा है, इस वैश्वीक महामारी से निपटने के प्रयासों में, सयुप्तर राश्ट कहा है, एक प्रभाव साली रिस्पोंस कहा है, अध्यक्ष महवदय, सयुप्तर राश्ट की प्रतिक्रियाओं में बढ़लाओ, व्यवस्थाओं में बढ़लाओ, स्वरूप में बढ़लाओ, आज समय की माँग है, सयुप्तर राश्ट का भारत में जो सम्मान है, भारत के 130 करोड से जादा लोगों का, इस वैश्विक संस्ता पर जो अटूट विश्वास है, वो आपको बहुत कम देशों में मिलेगा, लेकिन ये भी उतनी ही बड़ी सच्चाई है, कि भारत के लोग, सयुप्तर राश्ट के रिफॉर्म को लेकर, जो प्रोसेस चल रहा है, उसके पूरा हुने का बहुत लंबे समय से इंतजार कर रहे है, आज भारत के लोग किन्तित है, कि क्या ये प्रोसेस कभी एक लोजिकल एंड तक पहुँच पाएगा, आखिर कब तक भारत को सयुप्तर राश्ट के डिसिजन मेंकिंग स्ट्रक्चर से अलग रखा जाएगा, एक ऐसा देश जो दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, एक ऐसा देश जहां विश्वकी अठारा प्रतिसत से ज़्यादा जनसंख्या रहती है, एक ऐसा देश जहां सैंकडो भाशाये हैं, सैंकडो बोलिया है, अनेको पंथ हैं, अनेको विचारदारा हैं, जिस देश ने सैंकडो वर्षों तक वैश्वीक अर्थे ववस्ता का नेत्रुत्व करने, और सैंकडो वर्षों की गुलामी दोनों को जिया है, अध्यक्ष महोदाये, जब हम मजबूत थे, तो दुनिया को कभी सताया नहीं, जब हम मजबूर थे, तो दुनिया पर कभी बोज नहीं बने, अध्यक्ष महोदाये, जिस देश में हो रहे परिवर्टनों का प्रभाव, दुनिया के बहुत बड़े हिस्से प्रपड़ता है, उस देश को आखिर कब तक इंतजार करना पड़ेगा, अध्यक्ष महोदाये, संयुक्त राष्ट, जिन आदर्शों के साथ स्थापिद हुआ था, और भारत की मूल दार्थनिक सोच, बहुत मिलती जुलती है, अलग नहीं है, संयुक्त राष्ट के इसी हॉल में, ये शब्द अने को बार गुंजा है, वसुधैव कुटुम कम, हम पूरे विश्व को एक परिवार मानते हैं, ये हमारी संस्कृती, संस्कार और सोच का हिस्सा है, संयुक्त राष्ट में भी, भारत ने हमेशा, विश्व कल्यान को ही प्रात्विक्ता दी हैं, भारत वो देश हैं, जितने शांति की स्थापना के लिए, लगभग पचास पीस किपिंग मिशन्स में, अपने जांबाच सैनिक भेजे, भारत वो देश हैं, जितने शांति की स्थापना में सबसे जांदा अपने वीर सैनिकों को खोया है, आज प्रतेग भारतवासी संयुक्त राष्ट में अपने योगदान को देखते हुई हैं, संयुक्त राष्ट में अपनी व्यापक भूमी का भी देख रहा है। अध्यक्ष महोदय, दो अक्तूबर को इंटरनेशनल डे अफ नन वाइलन्स और 21 जून को इंटरनेशनल डे अफ योगा इनकी पहल भारत ने ही की थी। Coalition for Disaster Resilience Infrastructure और इंटरनेशनल सोलार एलाइंस ये भारत के ही प्रयास है। भारत ने हमेशा पूरी मानव जाती के हित के बारे में सोचा है। न की अपने निहित स्वारतों के बारे में भारत की नीतियां हमेशा से इसी दर्शन से प्रेवित रही है। भारत की Neighborhood First Policy से लेकर, Act East Policy तक, Security and Growth for all in the region, इसकी सोच, या फिर Indo-Pacific शेत्र के प्रत्की हमारे विचार, सभी में इस दर्शन की जलग दिखाई देती है। भारत की Partnership का मारदर्शन भी यही सिद्दान तय करता है। भारत जब किसी से दोस्ती का हाथ बढ़ाता है, तो वो किसी तीसरे के खिलाब नहीं होती। भारत जब विकास की साजेदारी मजबूत करता है, तो उसके पीछे किसी साथी देश को मजबूर करने की सोच नहीं होती। हम अपनी विकास यात्रा से मिले अनुभव साजा करने में कभी पीछे नहीं रहते। अध्यक्ष महोदाए, पैंडेमिक के इस मुश्किल समय में भी भारत की फार्मा इंडिस्ट्री ने 150 से अधिक देशों को जरूरी दवाईयां भेजी हैं। इश्व के सबसे बड़े वैक्सिन उत्पादक देश के तौर पर आज मैं वैश्वीक समुदाय को एक और आश्वाशन देना चाहता हूं। भारत की वैक्सिन प्रोडक्शन और वैक्सिन डिलिवरी चमता पूरी मानवता को इस संकर से बहार निकालने के लिए काम आयेगी। हम भारत में और अपने पडोस में फेज थ्री क्लिनिकल ट्राइल्स की तरफ बढ़ रहे हैं। वैक्सिन की डिलिवरी के लिए कोल्ड चेइन और स्टोरेज जैसिक शमता बढ़ाने में भी भारत सभी की मदद करेगा। अध्यक्ष महोदाय अगले वर्ष जन्वरी से भारत सुरक्षा परिशत के अस्थाई सदस्य के तौर पर भी अपना दाईत्व निभाएगा। दुनिया के अनेक देशों ने भारत पर जो विश्वास जताया है मैं उसके लिए सभी साथी देशों का आभार प्रगट करता हूँ। विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र होने की प्रतिष्ठा और इसके अनुभव को हम विश्व हित के लिए उप्योग करेंगे। हमारा मार्ग जन कल्यान से जग कल्यान का है। भारत की आवाज हमेशा शांती, सुरक्षा और सम्रुद्ध के लिए उठेगी। भारत की आवाज, मानवता, मानवजाती और मानविय मुल्यों के दुष्वन, आतंकबाद, अवेद हत्यारों की तसकरी, ड्रग्स, मनी लौंडरिंग के खिलाब उठेगी। भारत की सांस्कृति गरोहर, संस्कार, हजारों वर्षों के अनुभव, हमेशा विकास सिल देशों को ताकत देंगे। भारत के अनुभव, भारत की उतार चडाव से भरी विकास यात्रा, विश्व कल्यार के मार्ग को मजबूत करेगी। अध्यक्ष महोदाय, बीते कुछ वर्षों में, रिफार्म, पर्फार्म, ट्रांस्फार्म, इस मंत्र के साथ भारत ने करोडों भारतियों के जीवन में बड़े बड़लाव लाने का काम किया है। यानुभव, विश्व के बहुत से देशों के लिए उतने ही उपयोगी है, जितने हमारे लिए। सिर्फ चार-पांच साल में, चार सो मिलियन से जादा लोगों को बैंकिंग सिस्टिम से जोड़ना आसान नहीं था, लेकिन भारत ने ये करके दिखाया। सिर्फ चार-पांच साल में, छैसो मिलियन लोगों को ओपन डिफिकेशन से मुक्त करना आसान नहीं था, लेकिन भारत ने ये करके दिखाया। सिर्फ दो-तीन साल में, पांच सो मिलियन से जादा लोगों को मुप्त इलाज की सुविदा से जोड़ना आसान नहीं था, लेकिन भारत ने ये करके दिखाया। आज भारत डिजिटल टांजेक्शन के मामले में, दुनिया के अग्रणी देशों में है, आज भारत अपने करोडो नागरिकों को डिजिटल एक्सेस दे कर, एमपावर्मेंट और ट्रांसपरंसी सुनिश्चीत कर रहा है। आज भारत वर्ष दोहजार पचीज तक अपने प्रतेक नागरिक को टीबी से मुक्त करने के लिए बहुत बड़ा अभियान चला रहा है। आज भारत अपने गाउं के 150 मिलियन गरों में पाइप से पीने का पानी पहुचाने का अभियान चला रहा है। कुछ दिन पहले ही भारत ने अपने 6 लाग गाउं को ब्रॉड बेंड अप्टिकल फाइबर से कनेक करने की बहुत बड़ी योजना की शुरुवात की है। अध्यक्ष महोदय पैंडेमिक के बाद बनी परिस्तित्यों के बाद हम आत्म निर्भर भारत के विजन को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। आत्म निर्भर भारत अभियान ग्लोबल एकनोमिक के लिए भी एक फोर्स मल्टिप्लायर होगा। बारत में आजे सुनिश्चित किया जा रहा है कि सभी योजनाओं का लाप बिना किसी भेदभाव प्रतेक नागरिक तक पहुँचे। Women Enterprise और Leadership को प्रमोट करने के लिए भारत में बड़े स्तर पर प्रयास चल रहे हैं। आज दुनिया की सबसे बड़ी Micro Financing Scheme का सबसे जाना लाप भारत की महिलाएं ही उठा रही है। भारत दुनिया के उन देशों में से एक है जहां महिलाओं को 26 weeks की paid maternity leave दी जा रही है। भारत में Transgenders के अधिकारों को सुरक्षा देने के लिए भी कानूनी सुधार दिये गए है। अध्यक्ष महोदाय भारत विश्व से सिखते हुए विश्व को अपने अनुभव बाणते हुए आगे बढ़ना चाहता है। मुझे विश्वास है कि अपने 75 वे वर्ष में संयुक्त राष्ट और सदस्य सभी देश इस महान संस्ता की प्रासंगित्ता बनाए रखने के लिए और प्रतिबद्ध होकर काम करेंगे। संयुक्त राष्ट में संतुलन और संयुक्त राष्ट का ससक्ति करण विश्व कल्यार के लिए उतना ही अनिवार्य है। आईए संयुक्त राष्ट के पच्चतरवे वर्ष पर हम सम मिलकर अपने आपको विश्व कल्यार के लिए एक बार फिर समर्पीत करने का प्रम ले। धन्यवाद। का भाल्य और समें ही अ कल्यार्य